इस्राइल ने कहा है कि हिजबुल्ला ने आज पाँचवी बार एंटी टैंक मिसाइल से हमला किया है गाजा पर चल रहा है इस्राइल की बंबारे के बीच अचानक युद का एपिसेंटर लेबनान की तरफ मूर चुका है अगले 24 घंटे में हालात इतने खतरनाक होने जा रहे हैं कि अमेरिका से लेकर रूस तक इस युद में शामिल हो सकते क्योंकि हिजबुल्ला ने अब ऐसे हमले करने शुरू कर दिये हैं जिसका ओर्डर सीधा तेरान से आ रहा है पंद्रह अक्टूबर दो हजार देज हेस्बुल्ला एक के बादे कई मिसाइल फायर करता है पहला हमला टावर ओड़ गया दूसरा हमला रेडार तबाव हो गया तीसरा हमला एक और अड़्डा तहस नहस हो गया यह जगह है लेबनन और एजरेल के बॉडर पर शीबा फार्म्स का इलाका दुनिया के सबसे खतरनाक बॉर्डर्स में से ही और यहां बने है इसरेल के पांच बहुत ही खतरनाक अड़े अड़्डा नमबर एक अड़्डा नमबर दो अड़्डा नमबर तीन अड़्डा नमबर चार अड़्डा नमबर पांट यह जगे गुलान की पहाड़ियों के उत्तर में है और यहां पहाड़ों की उचाई पंद्रह सौ मीटर तक है नीचे लेबनन का इलाका और यहीं से अटाक लाँच किया गया इस ग्रैफिक से समझ सकते हैं इस इलाके की टोपोग्राफिया कौन कहां मौझूद है कौन सा इलाका किसके पास है अब यहां क्या हुआ बहुत गोर से देखेगा यहां लेबनन के इलाके में हिजबुला का पूरा कंट्रोल है और उसने निकाले तीन बहुत ही खतरनाक एंटिटैंक मिसाइल और मल्टी बैरल रॉकेट रॉंचर यह मिसाइल इरान से सप्लाई की जाते रही है और ऐसी मिसा मिसाइलों का हिजबुला के पास बहुत बड़ा जखीरा है सारे तीन किलोमीटर यह अमेरिका में बनी मिसाइल है लेकिन अब इसके नकल इरान तयार कर रहा है और इसने हिजबुला को सप्लाई की है तीसरी है 85 कॉनकॉर्स रेंज चार किलोमीटर यह भी रूस ने बनाई है और अब इरान में यह तोसान नाम से तयार की जा रही है तीनों मिसाइल बहुत ही खातक है और जिस तरह से इन्होंने इसरेल के अर्टे उड़ाए है उससे यह बात साबित हो जाती है इस भुला का दावा है कि उसने यह हमला लेपनन में इसरेल के हमले के जबाब में किया इस्रेल के हमले में एक पत्रकार की मौत होई है जबकि कई घायल होए है इस वीडियो में देखा जा सकता है कि कुछ पत्रकार घायल हालत में है और पास ही एक गाड़ी जल रही है इस्रेल पर इस हमले का आरूप लगा है अब लेबनन में इस मॉर्डर को लेकर इस्राइल को लेकर बहुत गुसा फैल चुका है इस्राइल के खिलाब बेरूत में लगातार प्रदर्शन हो रहे है इसी को देखते हुए अब भेजबुल्ला ने क्या किया है वो बहुत गौर से देखिएगा सबसे पहले इस्राइल का अड़ा नमबर एक शतुला इलाके में बने इस अड़े पर हिजबुल्ला ने किया पहला हम्डा हिजबुल्ला ने कॉर्णेट मिसाइल से अटेक किया जो सीधा जाकर इस्राइल का एक टावर उड़ा देती है हेजबुल्ला की ये रेंज देखकर इस्राइल के कैम्ट में खलबली सी मच गई क्योंकि निशाना भी बिल्कुल सखीक लगा और टावर पूरी तरह से तबाह हो गया इसके बाद टार्गिट बना इस्राइल का अड़्डा नंबर दो ये भी शतुला इलाके में है और यहां हेजबुल्ला ने किया दूसरा हम्डा इस बार हेजबुल्ला ने बीजियम 71 टो एंटी टैंक गाइड़्ड मिसाइल का इस्तिमाल किया अमेरिका में बनी ये मिसाइल इतनी सठीक है कि इसने ठीक रेडाय स्टेशन को तबाह किया इस बार हेजबुल्ला ने कॉंकर्स एंटी टैंक गाइड़्ड मिसाइल फायर की रूस की ये वायर गाइड़्ड मिसाइल भी इसरेल के एक ठिकाने को खत्म कर देती है इसके बाद चौथे और पांचमे अड़े पर भी हेजबुल्ला अपनी बाकी मिसाइलों और मल्टी बैरल रॉकेट लॉंचर से हमला करता है और उनका भी वही हश्र होता है जो बाकी अड़्बों का हुआ है हजबुल्ला का दावा है कि इन हमलों में इसरेल को भारी नुकसान हुआ है और उसके कई सैनिक दिमारे गये है समझ लीजे कि इस वक इसरेल और लेबनन के बॉर्डर पर आग लगी हुई है और ये सब कब युद को दस गुना भड़का सकते है इसके बारे में दुनिया में सिर्फ चार लोग जानते है पहले हैं इसरेल के प्रधान मंत्री बैन्यमिन नीतन याहू तूसरे हैं इरान के राजशबती इब्राहिम रईसी तीसरे हैं अमेरिका के राजशबती जो बाइटर और चौते हैं यूरप से लेकर अमेरिका तक सब को हिला देने वाले रूस के राजशबती व्लाद मेर कोते है लेकिन इस वक्त सबसे ज़्यादा एक्टिव एरान है एरान के विदेश मंत्री हुसान अमीर अब्दॉल्ला हिया ने कहा है कि अगर इसराइल ने घाज़ा पर बंबारी नहीं रोकी तो हिजबॉल्ला ने ऐसी तयारी की हुई है कि इसराइल में जलजला आजाएगा दर इसराइल अलेई है शहरवन्दान वे गेर निजामियान दर गज़ज फूरन मतवकिफ शबद इरान के विदेश मंत्रे ने 48 घंटे में वो कर दिखाया है जिसका तेल अवीब से लेकर वशिंटन डीसी तक खौफ फैला हुआ है इसराइल को लेकर इरान की वार डिप्लोमेसी इस वक्त युद्ध के कई फ्रंट खोल चुकी है साथी अरब के क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान से इरान के राश्रपती इब्राहिम रैसी की बादचीत के बाद 48 घंटे में इरान की विदेश मंत्री ने इराक का दोरा किया वहां के राश्रपती से मिले इरान की विदेश मंत्री ने सीरिया जाकर वहां के राश्रपती से मुलाखात की हुसायन अमीर अब्दुल्ला हियां फिर लिबनन गए और हेजबुला की लीडर्शिप से मिले इसके बाद वो कतर है और वहां की विदेश मंत्री से मीटिंग करने के बाद हमाज की लीडर्शिप याने इसमाईल हानिया से मुलाखाग की सवाल है कि क्या 48 घंटे के अंदर इरान और इस्रेल के बीच बड़े युद्ध की तयारी हो चुकी है इस्रेल ने भी लेबनन बॉर्डर पर हमले का वीडियो जारी करके बताया है कि वो हिजबुल्ला को छोड़े का नहीं लेकिन अपनी ताकत दिखाने के लिए हिजबुल्ला ने अपने वीडियो वाइरल करने शुरू कर दिये है हिजबुल्ला के इस वीडियो में बताया जा रहा है कि वो इसराइल पर हमले के लिए तैयार है इस वीडियो में हिजबुल्ला का मेसेच साफ है कि उसका अटैक ऐसा होगा जो इसराइल रोक नहीं पाएगा इस वीडियो में हिजबुल्ला का मिलीशिया कमांडो अपरीशन की तरफ इशारा कर रहा है इस वीडियो में हिजबुल्ला बता रहा है कि उसके कमांडो मोटर साइकल पर आएंगे और इसराइल की सेना भागती हुई नजर आएगी इस भुल्ला ने बहुत साप साप शब्दों में कह दिया है कि वो इस्रैल पर हमला कर देगा अगर इस्रैल की सेना फिलिस्तीन के खाजा में घुसी तो वो उत्तरी सीमा की तरफ से इस्रैल पर चड़ाई कर देगा इस्रैल और लेबनन के बीच करीब 130 किलोमीटर लंबा बॉर्डर है और यहां सैयुक्त राश्ट की शांती सेना तैनात रही है इसमें भारत की फौज भी शामिल है इस सुक्त इस्रैल को गाजा से ज्यादा इस बॉर्डर की टेंशन है क्योंकि अगर इस्रैल गाजा में घुसा तो हिजबुल्ला उत्तर की तरफ से इस्रैल पर हमला बोल देगा Hezbollah fighters fired an anti-tank missile towards Israeli troops. There was a short battle and the situation eventually calmed down. Afterwards Hezbollah sent drones into Israel and also fired surface-to-air missiles against an Israeli aircraft. All of those two attempts were successfully intercepted by the IDF but the situation on the northern border remains very tense and we are monitoring the activities of Hezbollah very closely with additional enhanced capabilities in the north prepared for any eventuality that may happen. दक्षन लेबनन और उत्तरे इस्रैल के बीच जो border है वहां तनाव बहुत ज़्यादा है यहां अफरात अफरी के बीच खामोशी है जो तूफान से पहले देखी जाती है इसलिए यहां के लोगों को भी पता है कि बहुत जल्दी युद्ध का एपी सेंटर गाजा से निकल कर लेबनन तक पहुँच सकता है यहां तैनाद संयुक्त राश्री की सेनाएं भी अलर्ट मोड पर है लगातार पेट्रोलिंग हो रही है इसरैल की सेना ने अपना गोला बारूत तयार रखा हुआ है तोपों से जो गोले फायर किये जाएंगे वो पहले से ही रेडी मोड पर रखे गए है इसरैल की रिजर्व फोर्स भी आसपास के इलाखों में तैनाद की जा रही है ये हम भी गाड़िया है जो लगातार यहां तक पॉज पहुचाने में लगी हुई है 2006 के बाद इस बॉर्डर पर इससे जादा तनाव नहीं देखा गया और अब हिजबुल्ला की वानिंग के बाद सबकी नजर इरान पर भी है और उसके एक दोस्त सीरिया पर भी है इस्राइल के गोलाम की पहड़ियों पर भी टैंक पहुचा दिये गए हैं ये जगा सीरिया का हिस्सा था लेकिन 1966 में युद्ध के बाद इस्राइल ने सीरिया के इस हिस्से को अपने में मिला लिया और तभी से ये इसरेल के कंट्रोल में है देखा जाए तो इस वक्त पूरे पश्य मेश्या में युद्ध की चंगारी पहुँच चुकी है इसरेल से लेकर घाजा और घाजा से निकली गया आग अब लेबनन पहुँच चुकी है चंगारी, सीरिया और इरान में भी नज़रा रही है